नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। Friends, UFBU United Forum of Banks Union ने एक नोटिस 8 दिसंबर को जारी करके इंफॉर्म किया है। Notice is hereby given that a meeting of the United Forum of Banks Union will be held on 15 December 22 at Chennai. Agenda: privatization of bank, our campaign they are against. Delay in holding discussion and involve resolving pending issue, pension updation, 5-day banking, etc. by IBA program they are against. Third, follow-up of charter of demand submitted to IBA on wage revision. Fourth, activity, <clears throat> activating state level units of UFBU. Any other matter with the permission of the chair. और ये meeting hotel Southern Comfort GST road पे होना है। All constituent unions are requested to take note and attend the meeting without fail. इस प्रकार का एक नोटिस यूएफबीयू ने जारी किया है और अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स को मीटिंग बुलाई है और उन कॉन्स्टिट्यूएंट मीटिंग में जो मेन मुद्दा है <clears throat> उसको डिस्कस करने के लिए कि आगे की क्या रणनीति हो। लेकिन क्या ये मीटिंग भी पिछले मीटिंगों की भांति केवल मीटिंग होकर रह जाएगी? क्या एक रस्म अदायगी होगी? क्योंकि पिछले सारे मीटिंग के बाद पहले तो इस तरह की मीटिंग डिसाइड करते हैं, कैंपेन बनाना है, और अल्टीमेटली आईबीए से जब मीटिंग होती है तो किसी भी प्रॉब्लम का रिजोल्यूशन, रिजोल्यूशन नहीं होता। अगर होता तो 5 डे बैंकिंग, पेंशन अपडेशन ये लटका ना रहता। आगे ट्वेल्थ बाईपार्टाइट की बात करने के लिए अभी आईबीए ने इन्हें कोई समय नहीं दिया, इनिशिएशन ही नहीं हुआ। और इसी तरह हमारे जो रिटायरी, इस तरह से हमारे जो रिटायरी एसोसिएशन है एआईबीपीआरसी ने अपना टेंथ फाउंडेशन डे सेलिब्रेट किया है और एआईबीआरएफ का सिक्स ट्राइनियल कॉन्फ्रेंस अभी फरवरी में होना है। एक बात समझ में नहीं आती है, शायद आप हमारे साथियों को समझ में आए कि ये रिटायरी एसोसिएशन किस बात का सेलिब्रेशन करते हैं। बैंकर्स को, रिटायरीज को बेवकूफ बनाने का सेलिब्रेशन, क्योंकि अभी तक रिटायरीज का कोई भी प्रॉब्लम रिजॉल्व किसी एसोसिएशन ने नहीं करवाया है। चाहे पेंशन अपडेशन का मुद्दा हो, चाहे मेडिकल इंश्योरेंस का मुद्दा हो, चाहे 100% डीए न्यूट्रलाइजेशन का मुद्दा हो, जो रिजाइन कर चुके हैं उनके लिए पेंशन की व्यवस्था करनी हो। यानी कह सकते हैं कि जो भी मुद्दे पिछले कई सालों से लटके हुए हैं वो जैसे के तैसे हैं। केवल पत्राचार करने के लिए इतनी बड़ी संस्था की कोई आवश्यकता नहीं होती। लेकिन हमारे बैंक रिटायरी एसोसिएशन की भी वर्किंग उसी तरह से जिस तरह से हमारे यूएफबीयू की वर्किंग है, यानी कि पेंशन अपडेशन अथवा रिटायरीज के किसी भी बातों के लिए इनके पास कोई ठोस कार्यक्रम नहीं है जिससे कि किसी का रेजोल्यूशन हो सके। प्रॉब्लम रेज करना is not a solution. आपको याद होगा कि मेडिकल इंश्योरेंस की बातें हम शुरू हुई थी, जैसे थे उसी स्टेज पे हैं। पेंशन अपडेशन उसी स्टेज पे है, हंड्रेड परसेंट डीए न्यूट्रलाइजेशन उसी स्टेज पे है। फिर इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन की आवश्यकता ही क्या है जब हमारी कोई प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं हो रही है। Thank you friends, नमस्कार।